हेलो एंड welcome, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं YTManojKumar। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आने वाला दिन, आने वाला महीने, आने वाला साल। जैसे कि फ्रेंड आप सबको पता है अभी दिसंबर एंड होने वाला है और यदि मैं बताऊं 2023 जनवरी मंथ की, यानी कि आने वाला year IPO segment, IPO sector के लिए कितना बड़ा हो सकता है, यदि हम बात करेंगे यहाँ पर फ्रेंड्स इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी कि IPO के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स IPO जो कि अपने आप में एक नाम बड़ा है, यदि हम बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर 2020, 2021 जो कि कोविड नाइन्टीन की क्राइसिस में भारत जूझ रहा था, जहाँ पर भारत की अर्थव्यवस्था काफ़ी हद तक धराशायी हो गया था। उसके बाद फ्रेंड्स मैं बात करूँ 21-22 में काफ़ी हद तक सुधार आया, भारत अपने आप में कुछ नया बड़ा काम किया, make in India, made in India project को बड़ा नाम दिया, उसके ऊपर काम किया, काफ़ी हद तक प्रॉफिट भी किया। बट जहाँ तक हम बात करेंगे 21-22 में महंगाई का मार आम आदमी के ऊपर, यदि मैं बात करूँ कहीं ना कहीं असर छोड़ा नहीं, क्योंकि फ्रेंड्स रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं आम आदमी अपने जेब को देखता था कि कितना अमाउंट, कितना पैसा वो महीने पर कमाने से वो अपने आप को एक सेटिस्फैक्ट्री मतलब अमाउंट बता सकता है कि मैं इतना कमाया, इतना खर्चा हुआ और इतना सेविंग हुआ। तो इस चीज़ को फ्रेंड्स कहीं ना कहीं यदि आप एक, अ, ठंडे दिमाग से सोचेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक असर की बात है कि उस हिसाब से आप देखेंगे तो महंगाई कहीं ना कहीं दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। तो फ्रेंड यदि हम बात करेंगे यहाँ पर नेक्स्ट ईयर में जितने भी हमारे इन्वेस्टर है, युवा है, यंग है, जो कहीं ना कहीं बिटकॉइन के ऊपर अमाउंट, अ, इन्वेस्ट करते हैं, बट यदि आप देखेंगे कहीं ना कहीं इन 22 में बिटकॉइन का यदि आप मार्केट वैल्यू देखेंगे काफ़ी हद तक अच्छा नहीं रहा। तो उस सिचुएशन में हम बात करेंगे आज की इसमें, यानी कि नेक्स्ट ईयर में कौन सी ऐसे इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग यानी कि IPO के ऊपर आप पैसा इन्वेस्ट करें ताकि आप कुछ अमाउंट कमा सकते हैं। तो आइए आज की इस टॉपिक में जानने की कोशिश करते हैं आज की IPO और आने वाले दिन में IPO में क्या अपडेट हो सकता है, क्या बेनिफिट आपको मिल सकता है, कौन सी ऐसे शेयर मार्केट है, कौन सी ऐसे ब्रांड है जिसमें आप कुछ अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहो तो सोच बूझ के टर्म एंड कंडीशन को पढ़ के रीड करके आप अमाउंट को इन्वेस्ट करें ताकि आने वाले दिन में आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकते हैं। फ्रेंड हेलो एंड welcome, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं YTManojKumar। फ्रेंड्स आज की न्यू टॉपिक में हम बात करेंगे 2023 में आप कौन सी IPO यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में आप आपकी पैसा को इन्वेस्ट करें ताकि आप लाखों करोड़ों कमा सकते हैं। आज की इस बिजनेस अपडेट में आप सबको स्वागत है। मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं YTManojKumar। फ्रेंड्स देखिए, जो जी मैं बात करूँ यहाँ पर 2021 में जितने भी IPO से अमाउंट जुटाया गया था वो 1.3 लाख करोड़ था, जो कि अपने आप में बड़ी बात है। बट यदि हम बात करेंगे हमारे देश भारत की 2020-21 में कोविड नाइन्टीन का महामारी जैसे कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था और इकोनॉमिक को धराशायी कर दिया था। वहीं पर 21-22 की यदि हम बात करेंगे तो कहीं ना कहीं महंगाई का मार हमारी जितने भी जनता है, जो जनता जनार्दन है, जितने आम आदमी है, उनकी रोजमर्रा ज़िंदगी में काफ़ी सारा असर डाला था। वहीं पर हम बात करेंगे फ्रेंड 2023 जनवरी में जो न्यू अपडेट आ रहा है, यदि आप चाहते हो एक अच्छा IPO यानी कि आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आइए आज की इस टॉपिक में बात करते हैं। जहाँ तक मैं बात करूँ फ्रेंड 2022 में IPO ने जुटाया 618 अरब रुपीज़, जो कि अपने आप में बड़ी बात है। वहीं 2021 में 1.3 लाख करोड़।
यदि मैं बात करूँ 2021 के मुकाबले आधी रही रकम, तो यहाँ पर 2023 में अब सबकी नज़र IPO मार्केट पर है, यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के ऊपर है। 2022 में रूस यूक्रेन की जंग और यदि मैं बात करूँ महंगाई का मार कहीं ना कहीं दबाव डाल रहा था, जहाँ पर हम बात करेंगे IPO जो कि इन्वेस्टर है वो चाहते हैं अच्छे कमा मतलब अच्छी खासी कमाई करने के लिए, तो आपके लिए ये ज़रूर ये जो टॉपिक आज हम बात कर रहे हैं जिसके ऊपर एनालिटिक कर रहे हैं, जिसके साथ साथ वो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ न्यू अपडेट सीखने को मिलेगा। फ्रेंड्स यदि मैं बात करूँ पहले OYO की IPO की बात करेंगे फ्रेंड्स, OYO का ये दावा था कि सस्ते दाम पर होटल और रूम बुकिंग सर्विस दिया जाए, जितने भी लोग हो सके उनको कम अमाउंट में एक अफोर्डेबल प्राइस में हम रूम और सर्विस प्रोवाइड करें, ताकि यहाँ पर हॉस्पिटैलिटी सर्विस का भी लाभ उठाया जाए। यदि हम बात करेंगे OYO की IPO में 1.5 लाख से ज़्यादा होटल शामिल किया गया है। यदि हम बात करेंगे यहाँ पर, उसके बाद बाद 35 देशों में यहाँ पर 40 से ज़्यादा प्रोडक्ट हुए लॉन्च कर चुका है। यदि हम OYO की बात करेंगे 326, यदि बात करेंगे यहाँ पर रुपीज़ 324 अरब से ज़्यादा पूंजी जुटा चुकी है। यदि यहाँ पर बात करेंगे IPO से OYO को 834 करोड़ जुटाना मकसद था, जो कि अभी अंडर प्रोग्रेस में था 2022 में। OYO को 2023 तक बड़ा काम कहीं ना कहीं करना पड़ेगा। सेकंड में यदि हम बात करेंगे यहाँ पर लर्निंग कंपनी यानी कि एजुकेशनल या टेक कंपनी की बात करेंगे बायजू की IPO. जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आप बात करेंगे बीते दिनों में byjus काफ़ी प्रॉफिट नहीं रहा बल्कि लॉस में चल रहा है। जहाँ तक हम बात करेंगे byjus के IPO में जितने भी इन्वेस्टर पैसे इन्वेस्ट किए थे उनको उतना प्रॉफिट नहीं मिला, बट byjus को एक उम्मीद ये जताया जा रहा है कि आने वाले दिन में, आने वाला साल में कुछ कंपनी न्यू करेगा ताकि उसकी IPO में कुछ बढ़ोतरी आए, साथ ही साथ कंपनी जो घाटे में चल रहा है उस घाटे को फुलफिल करे। तो यदि मैं बात करूँ यहाँ पर byjus एक लर्निंग एडटेक कंपनी है जो कि फाइव करोड़ से यहाँ पर फाइव करोड़ स्टूडेंट जुड़ा हुआ है। ये ये byjus का कहना है, जहाँ पर थर्टी फाइव लाख पेड प्रमोशन हो रहा है और byjus यहाँ पर न्यू न्यू स्टूडेंट को डेली बेसिस में अपडेट कर रहा है, साथ ही साथ न्यू न्यू टीचर का हायर कर रहा है। यदि मैं बात करूँ कुछ न्यू एम्प्लॉई को भी हायर कर रहा है। यदि मैं फ्रेंड्स बात करूँ यहाँ पर एडटेक कंपनी byjus की, तो कहीं ना कहीं यदि आप देखेंगे आज कंपेयर टू जितने भी एडटेक कंपनी है, तो यहाँ पर byjus लोगों को हायर तो कर रहा है, अच्छा सैलरी दे रहा है, बट कुछ ही महीनों के बाद वो लोगों को चढ़ाई करता है, यानी कि लोगों को फायर करता है, लोगों को कंपनी को निकाल देता है। जहाँ पर यहाँ पर कंपनी डूबने लगे तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स यहाँ पर कंपनी डेफिनेटली जो सैलरी है एम्प्लॉइज़ की वो तो नहीं दे पाएगा। तो ये ये कहीं ना कहीं एक गलत चीज़ है जो मेरे रिपोर्ट के मुताबिक मैं बता रहा हूँ byjus की। तो यहाँ पर गुजरे पाँच साल में byjus ने कई कंपनियाँ खरीदी, आकाश को खरीद लिया और कुछ छोटे मोटे टेक कंपनी को भी खरीद लिया। यदि आप बात करेंगे दो हज़ार इक्कीस बाईस में कंपनी का जो ग्रोस प्रॉफिट हम बात करेंगे एक हज़ार करोड़ रहा था, बट यहाँ पर 2020-21 में कहीं ना कहीं 228 करोड़ था। तो यहाँ पर आप देखेंगे last one to two year में कहीं ना कहीं कंपनी घाटे में चल रहा है। तो byjus का प्लान जहाँ पर है 810 करोड़ जुटाने का, बट वो अभी तक नहीं हो पाया है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर बात है इन्वेस्टर की, जितने भी सारे इन्वेस्टर है इस एडटेक कंपनी पर अमाउंट शेयर खरीद रहे हैं, पैसा निवेश कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं यदि आगे जाकर कंपनी का प्रॉफिट नहीं होगा तो कहीं ना कहीं जितने भी सारे इन्वेस्टर यहाँ पर शेयर खरीदे हैं, जितने भी पैसा लगाए हैं, उनको भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर इन्वेस्टर ने फाइव पॉइंट फाइव अरब यहाँ पर जुटा चुके हैं, जहाँ तक प्लान है 810 करोड़ जुटाने का। उसके बाद फ्रेंड थर्ड में Swiggy IPO की बात कर सकते हैं। 2014 में Swiggy की यहाँ पर स्थापित किया गया था, जहाँ तक Swiggy 500 शहरों में अपना सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, 1.5 लाख डिलीवरी एग्जीक्यूटिव को काम करा रहा है Swiggy. उसके बाद यदि हम बात करेंगे दो दशमलव छः लाख डिलीवरी एग्जीक्यूटिव रखा है Swiggy ने और 1.5 लाख कस्टमर Swiggy के साथ जुड़े हुए हैं। और यदि हम Swiggy की IPO की बात करेंगे, यहाँ पर कहीं ना कहीं सबका टारगेट 810 करोड़ की रहता है, वो जो कि अभी तक नहीं हो पाया है। तो आप ये बात मान सकते हैं कि आने वाला दिन में यदि आप Swiggy की IPO में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, थोड़ा सा सोच समझ के आपको करना पड़ेगा। उसके बाद फोर्थ में आ रहा है गो फास्ट यानी कि गो एयर, जिसको आप गोफर्स के नाम जानते हैं। तो यदि हम बात करेंगे गो फास्ट का IPO, कहीं ना कहीं यहाँ पर एक एयरक्राफ्ट कंपनी है जो कि यहाँ पर प्लानिंग में 57 एयरक्राफ्ट और 94 का एयर अपडेट कर रहा है अपने आप में। लास्ट थ्री ईयर में कंपनी का रेवेन्यू काफ़ी अच्छा नहीं रहा। यदि मार्केट शेयर की बात करेंगे 2020 तक दस दशमलव आठ फीसदी था, लास्ट थ्री ईयर में एक वन सिक्स पॉइंट फोर फीसदी अपडेट रहा है गोफर्स की। तो गोफर्स की IPO की बात करेंगे 360 करोड़ अभी तक वो जुटा पाया है। तो आने वाला दिन में इन इन कंपनी की यदि आप IPO में पैसा निवेश कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा आप सोच समझ के अमाउंट इन्वेस्ट कीजिएगा, क्योंकि आपको भी प्रॉफिट लेना है। आज का टॉपिक कैसा था, आज की एनालिटिक कैसा था फ्रेंड्स, जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। ऐसे ही तमाम काम के खबरें के लिए फ्रेंड्स आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए friends keep watching YT Manoj Kumar.